नमस्ते दोस्तों, अभी हम जहां पर मौजूद हैं इसको देखने के बाद शायद आपको ये लगे कि कहीं पे रात में भोज हो रहा है या कोई सत्संग हो रहा है, कीर्तन हो रहा है या फिर कोई धार्मिक कार्यक्रम हो रहा है। लेकिन दोस्तों देखने में जैसा आपको लग रहा है ऐसा है नहीं। ये जहांगीरपुर दक्षिण पंचायत है और यहाँ के मुखिया जी के द्वारा और माननीय बीडीओ साहब के सहयोग से मार्गदर्शन में एक अनोखा कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। दोस्तों गांव में जहां पर अभी भी अशिक्षित लोग हैं, जागरूकता की कमी है, ऐसे लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए जहां पूरे दिन बीडीओ साहब ऑफिस में काम करते हैं, वहीं रात का अपना समय ऐसे लोगों के बीच में जा करके उनको सब विभिन्न सरकारी योजनाओं के लिए जागरूक कर रहे हैं। लेकिन इसके लिए सबसे पहले यहाँ के मुखिया जी हैं शंभू जी, नया बने हैं और काफ़ी इसके लिए प्रतिबद्ध है कि हमारे पंचायत में अब से पहले तक जो जो काम नहीं हुआ है, जो जो छूटा हुआ है, उसको खुद से बोल करके और कहीं ना कहीं पदाधिकारियों को बुलवा करके लोगों के दिमाग में वो चीज़ डाला जाए, जागरूकता फैलाई जाए, ताकि जितने भी सरकारी योजनाएं हैं सभी लोगों तक मिल जाए। ये रात्रि चौपाल दिन में तो काम होता है सिस्टम व्यवस्था का, ये रात में चौपाल उपाल कहाँ से लगाने लगे?
देखिए, रात्रि चौपाल का आयोजन जो किया गया है, यह रात्रि चौपाल का आयोजन हमारे प्रखंड विकास पदाधिकारी महोदय के द्वारा हमको समझाया गया।
हाँ बोलिए बोलिए। अच्छा।
जो मुखिया जी लोग दिन में अपने अपने काम में व्यस्त रहते हैं और संध्या के समय सभी लोग घर आ जाते हैं।
हाँ। हाँ।
संध्या के समय जब लोग घर आ जाते हैं तो उस समय अगर आप रात्रि चौपाल लगाइएगा तो उससे क्या होगा, जो सभी लोग आएंगे, धूप से भी बचेंगे और सभी लोग आकर के इस रात्रि चौपाल में समझेंगे, बुझेंगे और सुरक्षित रहेंगे।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो अभी हम लोगों का विशेष रात्रि चौपाल इसलिए चल रहा है जो शौचालय पे, क्योंकि हमारा पंचायत जो है, हमारे पंचायत में बहुत ऐसे परिवार हैं जिनके पास शौचालय नहीं है और हम लोग चाहते हैं जो हमारे पंचायत में हर एक एक घर में शौचालय हो जाए, जो कहीं भी हम गर्व से कह सकते हैं जो मेरा जहांगीरपुर दक्षिण पंचायत चल के देखिए, जो एक भी घर शौचालय से नहीं बचा हुआ, हर घर में शौचालय है। या कहीं से कोई लड़की वाले भी हमारे पंचायत में आते हैं तो वो भी देख करके कह सकते हैं जो नहीं, इस पंचायत में हर घर में शौचालय है, इस पंचायत में हम अपने बेटी का विवाह करेंगे। तो और
निश्चित निश्चित रूप से दोस्तों, जहां पर बहुत सारे मुखिया जी जीतते हैं उसके बाद कहीं ना कहीं उन योजनाओं पे फोकस करते हैं जिस योजनाओं से उनको मोटी आमदनी हो सके। लेकिन शंभू जी जैसे मुखिया भी हैं जो कहीं ना कहीं पूरे दिन पंचायत की सेवा करने के बाद रात के समय में भी ऐसी योजनाओं पर लोगों को जागृत कर रहे हैं जो मूलभूत जरूरत है, जैसे चाहे शौचालय हो, स्वच्छता हो, और ऐसे में जब इनका पंचायत कहीं ना कहीं इस मामले में अधूरा रह गया। निश्चित रूप से आपका प्रयास सराहनीय है। ये आयोजन कब से कर रहे हैं?
हम कल से चालू किए हैं।
कहाँ से आइडिया आया हो दिमाग में रात्रि चौपाल आ रहा कहाँ कोई लगा?
ये हमारे प्रखंड विकास पदाधिकारी महोदय का दिन है।
हाँ हाँ। मतलब मतलब सही में मतलब आप लोग के मन में इच्छा आता है कि कुछ बदले, कुछ करें, वो जज्बा है आपके अंदर में।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम आप जी जी बिल्कुल बिल्कुल एकदम बिल्कुल करने का जज्बा है।
हाँ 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 हाँ। निश्चित रूप से दोस्तों जज्बा है तभी तो इतनी बड़ी आयोजन सफलतापूर्वक हुई है, नहीं तो बहुत सारे मुखिया जी शाम के बाद तीसरा जज्बा लगा करके सो जाते हैं, और ऐसे ऐसे मुखिया जी हैं जो रात को काम करते हैं। और सबसे ज़्यादा अगर किन्हीं को एक मिनट से खड़ा हो जाइए, और सबसे ज़्यादा कहीं ना कहीं इस चौपाल का श्रेय किन्हीं को जाता है तो अनुरंजन कुमार जी हैं, रोसड़ा बीडीओ साहब। पूरा दिन तो सर ऑफिस में रहते हैं, तरह तरह का केस, तरह तरह के लोग, तरह तरह की योजनाएं, उसके बाद थकावट नहीं होती है? पाँच छः घंटा से बैठे हुए हैं रात में आकर।
देखिए, हम लोग का काम है समाज में जो है बदलाव आवे, लोगों के जीवन स्तर में सुधार आवे, सरकार की योजनाओं का लाभ आम लोगों तक मिले, समाज के अंतिम व्यक्ति तक मिले और लोगों के स्वस्थ और स्वच्छ जीवन शैली के लिए जो है शौचालय जरूरी है। और रात्रि चौपाल के माध्यम से चूँकि जो हमारे किसान मजदूर हैं, दिन भर काम करते हैं, शाम को जो है घर आते हैं तो अधिकांश लोगों के साथ हम लोग संवाद कर सकते हैं। इसलिए रात्रि चौपाल का आयोजन किया जा रहा है ताकि जो छूटे हुए परिवार हैं, जो शौचालय, व्यक्तिगत शौचालय से छूटे हुए परिवार हैं, उनके घरों में शौचालय बन जाए और अपना जीवन स्तर को ऊंचा कर सके।
निश्चित रूप से सर जो अभी संबोधन कर रहे थे उसमें एक चीज जिक्र किए कि हम जहां पूर्व में थे वहां जा कर के आप स्थिति देख लीजिए कि शौचालय और अन्य विभिन्न सरकारी योजनाओं का क्या हाल। निश्चित रूप से सर नए आए हैं और इनको दिखा कि हम जहां पे आए हैं स्थिति बहुत गंभीर है, दयनीय है, इसलिए दिन का समय देने के साथ साथ रात्रि चौपाल भी शुरू करवाए। निश्चित रूप से यह एक कह सकते हैं कि ये एक उदाहरण है दूसरे प्रखंडों के लिए भी जहां पे इस तरह की स्थिति है शौचालय में दूसरी योजनाओं में। मूल रूप से सर जब इस तरह का जब चौपाल लगा रहे हैं, भारी संख्या में महिलाएं लोग भी है और पुरुष से ज़्यादा स्वर उठा करके वो लोग अपनी मांग को रख रही, क्या समझ में आ रहा है कि क्या-क्या समस्या यहाँ पे है मूल रूप?
लोगों की जो है इच्छा है कि हम लोगों के जीवन में बदलाव आए और लोगों में जागरूकता फैलाकर ही हम लोग बदलाव ला सकते हैं। क्योंकि व्यक्तिगत शौचालय बनाने के बाद अगर उसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, लोग उसके महत्व को नहीं समझेंगे, तो फिर शौचालय बनाने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो लोगों के मन में अगर शौचालय के महत्व को समझेंगे, तो उसका इस्तेमाल करेंगे और अपने जीवन को जो है ऊपर ऊँचा।
फिर से योजना आया है क्या सर शौचालय वाला?
सरकार के तरफ से ये है कि जो लोग छूट गए हैं पूर्व के अभियान में, जो नया परिवार हैं या जो बाहर से पलायन थे और गांव में आए हैं, वो शौचालय से वंचित हैं, तो वैसे लोगों का सर्वेक्षण कराया गया और फिर वैसे लोगों को शौचालय बनाने के लिए सरकार की योजना आई है।
यहाँ सूची भी तैयार हो रहा है शौचालय
हम लोग सर्वेक्षण के लिए सर्वेक्षण किए सबसे पहले किस वार्ड में कितने लोग जो है शौचालय विहीन हैं और किन के कितने लोगों के बीच शौचालय है, फिर उसका जांच कराए, क्रॉस जांच कराए और जिन लोगों का नाम आया है कि शौचालय विहीन है उन लोगों के बीच हम लोग रात्रि चौपाल के माध्यम से और फिर आवेदन लेके और फिर उन लोग को प्रोत्साहन राशि सभी वार्ड में करेंगे, सभी वार्ड में करेंगे।
सब वार्ड में, सब वार्ड में कीजिएगा,
और पूरे प्रखंड में हम, मेरा भी लक्ष्य है कि कोई परिवार शौचालय से वंचित नहीं हो। जो लोग भूमिहीन हैं उनके लिए भी हम लोग सामुदायिक स्वच्छता परिसर का निर्माण करवा रहे हैं और ग्राम पंचायत से भी, पंचायत समिति से भी, जिला परिषद से भी योजना के माध्यम से उनके पास तक शौचालय का निर्माण होगा। ताकि
एक, एक अंतिम सवाल, अभी जिस पंचायत में या जिस जगह पे हम लोग हैं तो यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं और ख़ास करके यहाँ के मुखिया जी, यहाँ आ करके सभा करने का अनुभव और लोगों का, लोगों के बारे में कुछ अपना अनुभव बताइए, कैसा रहा?
मैं पिछले ब्लॉक में भी रात्रि चौपाल के माध्यम से शौचालय के लिए, व्यक्तिगत शौचालय के निर्माण के लिए जागरूकता कार्यक्रम कर किए थे और उसका बहुत अच्छा ही अनुभव रहा। उसी अनुभव को लेके हमने यहाँ भी शुरू किया और मुझे लगता है लोगों से जो संवाद हुआ है, लोग हमारी बात को समझ रहे हैं। जागरूकता के माध्यम से जो है लोग निश्चित रूप से शौचालय बनाएंगे और समाज स्वच्छ बनेगा।
सर एक चीज़, शौचालय तो निश्चित रूप से बनेगा जो पहल है, लेकिन इससे हम समझते हैं कि एक सकारात्मक चीज़ ये भी हो रही है कि सरकारी अधिकारियों के बारे में लोगों के मन में एक नकारात्मक भ्रांति है कि सरकारी अधिकारी है, कुछ नहीं होता है, ऊपरे में सब ऐसा हो जाता है। ऐसे में जब आप जनता के बीच में आकर के इस तरह बिना किसी एक भी पुलिस वाला को आप लेके नहीं आए, बिना किसी सिक्योरिटी के बैठे हुए हैं, बहुत तरह का पूर्व का रोष भी है लोग का, बोलता है इतना ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ, तो निश्चित रूप से एक सकारात्मक मैसेज आएगा कि ऐसे अधिकारी भी हैं जो सीधे तौर पे गरीबों के बस्ती में आकर के काम कर रहे हैं।
नहीं नहीं, चूँकि सरकार और आम आदमी के बीच, जनता के बीच जो पहला जो है ब्लॉक होता है और ब्लॉक से ही किसी भी योजनाओं का क्रियान्वयन होता है, तो सरकार से पाला सबसे पहले प्रखंड विकास पदाधिकारी को होता है आम लोगों को, और सरकार की जितनी भी योजनाएं हैं उसका क्रियान्वयन भी प्रखंड से होता है। तो हम लोग सीधे लोगों से जुड़ते हैं, उनसे संवाद करते हैं, उनकी समस्याओं को जानते हैं और उसका निराकरण करते हैं और उसमें खुशी मिलती है कि हम जिस पद पर हैं, लोगों को के जीवन में बदलाव लाने के लिए जो हमारी जिम्मेवारी मिली है सरकार से, उसको हम लोग मेहनत के साथ करें और उससे खुशी मिलती है, संतुष्टि मिलती है।
एक अंतिम सवाल सर, बहुत सारे लोगों का ये शिकायत रहता है कि फलाने योजना में इतना रुपया फलाना ले लिया, उस योजना में इतना रुपया ले लिया, मतलब ये सर बृहत पैमाने पे है, हर एक पंचायत में दलाल बिचौलिया टाइप के लोग, इस ओर सर क्या मतलब कुछ
ये चौपाल के माध्यम से लोगों के बीच संवाद करने से, लोगों के बीच जागरूकता फैलाने से लगता है कि सीधे राशि सरकार के द्वारा उसके खाते में जा रही है, किसी को कुछ नहीं देना है।
किसी को कुछ नहीं देना है।
जब सरकार उसके खाते में दे रही है और हम लोग बात कर रहे हैं, हम लोग पैसा उसके खाते में दे रहे हैं, तो क्यों बिचौलिया से फिर मिलेंगे, तीसरे आदमी से क्यों मिलेंगे? इससे लोगों को जो है लाभ मिलता है और लोगों को विश्वास बढ़ता है। पारदर्शिता के साथ लोगों को सरकार पर विश्वास होती है।
निश्चित रूप से जो पहल है रोसड़ा प्रखंड में बीडीओ साहब के द्वारा, और कहीं ना कहीं अभी वर्तमान में जो शंभू जी मुखिया जी हैं, यह एक बदलाव की नजीर पेश करेगा पूरे रोसड़ा अनुमंडल में। और निश्चित रूप से हर एक प्रखंड के लोग चाहेंगे कि हमारे प्रखंड में, हमारे पंचायत में, हमारे वार्ड में भी जिस तरह से रोसड़ा के बीडीओ साहब और वहाँ के मुखिया जी कार्यक्रम करवा के सीधे जुड़ रहे हैं रात्रि के समय में, काश हमारे पंचायत हमारे प्रखंड में भी हो। इसी शुभकामना के साथ कि जिस मिशन पे बीडीओ साहब यहाँ के जनप्रतिनिधियों और जनता को जोड़ करके निकले हैं, आने वाले कुछ समय के बाद एक सकारात्मक रिजल्ट निकले और एक एक घर में शौचालय बने और रोसड़ा प्रखंड का एक एक गांव, एक एक वार्ड खुले में शौच मुक्त हो। बहुत बहुत धन्यवाद।